दिल्ली बिधासवा चुनाप को लेकर 60 वजार की क्या ताजा आखरे निकल कर आ रहे हैं बीजीपी कॉंग्रेस आमादी पार्टी को कितनी सीटे यहाँ पर जा सकती हैं सबसे ताजा यहाँ पर आखरे निकल कर आ रहे हैं 2015 में एक्तरपा आमादी पार्टीनर सुर्सवर सीटे जीती लेकिन 2020 के एलेक्शन में काफी धमासान मचा हुगा है जिसका से साइन वाग हो या जामिया सी ए का जो ग्रोग किया गया है कहीं इसका समर्थन किया गया है लेकिन साब तौर पर जायर है कि दिल्ली के अंदर इसका को लेकर ही आमादी पार्टी पूरी तरस का तरक हो चुकी है और तीसरी बड़ी पार्टी आमादी पार्टी बनी लेकिन 2020 के लिए क्या अफ़रे बन सकते हैं इन आकों को हम जानेंगे तो आफसे इस वीडियो को आफसे सुरू सुले के लाट पर जिए चलिए आफ़रे पर कहीने कई दावे में तो ज्यादा वेहतर दिखाई नहीं दे रही है लेकिन गोशना पत्र जिसका से यहां पर जारी किया है इसमें कहीने कई आमादी पार्टी को यहां पर चौका दिया है और यहां पर अगर बात के तो दिल्ली में फ्री सेल का माहुल बन चुका है बी सीथे कंग्रिस के हिस्ث mett में भी जो यहां पर आखरे बंडर हैं उनमें चार सिदे ़ो पप यह आप सकती है जो आवाधी पारटी याीजी के का समी करने हैं पर इगार सकती है यह噜 कैर और ले कर पड़ाटी नजर नहीं आई है इसके लिये किर बाराप पर्सेंट बोटर्स किस तरफ यहां पर जुक जाएंगे पर वाराप प्रसेंट बोटर्स ही टेर करेंगे कई ऐसी सीटें हैं जेहांपर जिसमें उक्ला की सीट करत करें तो यहां पर साथ परसंट मुस्लिम बोटर्स आते हैं और इन 60% मुस्लिम बोटर्स का सीधिक तोर पर वहां की सीध पर काफी एहम युगदान रहता है अगर यहां पर मुस्लिम बोटर कहीं कॉंगरी सामाधी पार्टी बढ़ जाते हैं तो कहीं इसका फायदा वीजी पी को होने वाला है यह भ सामती सीटे फिल लहाल यहां पर दिखाई देनी सटा वजार के अनुशार लेकिन कई ऐसी सीटे नहीं हैं जहां पर कड़ी तकर देखने को मिलेगी इन्मेल लगवग यहां पर वीजी पी और आमादी पार्टी कड़ी टकर रहेगी कभी यह 60 बजार के आंक्रे उनको बीजीपी के तरफ दिखाते हैं तो कभी यह आंक्रे जो है आमादी पार्टी को इन 20 सीटे दिखाते हैं अगर यह 20 सीटे जिस भी यहां पर पार्टी को आखरी मूमें तब पहुंच जाती हैं सरकार की ही वनेगी यह 60 बजार और कईवरे एक्सपार्ड लोग जो बड़े बड़े यहां पर एक्सपार्ड हैं और ओपनियन पूल तयार करते हैं उनका भी मानना है और 60 बजार के रुज़ान भी यह मानना है कि 20 सीटे ऐसी इन 70 सीटों मैंसे यहां पर कड़ी टकर देखने को मिलेगी तिलहाल ज यहां पर 30 से यहां पर 40 सीटे ला रही है तो 30 से 40 सीटे यह अपने दम पर ला रहे हैं और बोट परसंटीज भी अगर आपको दिखा दें तो इफिलहाल जो यहां पर ABP नीज ने जो सर्वे दिया उसमें आमादी पार्डी जो है 45 परसंट बोट शेयर यहां पर ला रही है और अगर इनमें आगर बात करें यहां तो 12 परसंट जो मुस्लिम बोटर्स हैं जो आमादी पार्टी और यहां पर कॉंग्रीस के पक्षमें जो बारा परसंट हैं अगर यह 12 परसंट मुस्लिम बोटर्स यहां पर आमादी पार्टी और कॉंग्रीस में बढ़ रहते हैं तो कि आर्बास निकल करा रहा है कि बारा परसंटेज लोग ऐसे हैं जो ये मान रहे हैं कि तयह नहीं कर सकते हुए पक्षम जा रहे हैं यह 12% लोग आखरी मूवमेंट पर टैक करेंगे वो किसके पक्षम जाते हैं अगर यह बीजी पी की तरफ चले जाते हैं तो यह बीजी पी का जो आंकड़ा है परसंटेज का वो 45 पार चला जाएगा और आमादी पार्टी में और कॉंग्रिस में जो 12% मुस्लिम बूटर है ज तो फिर सीधे तोर पर वीजी पी यहाँ पर पलटवार करसके यहां आकड़े बन सकते हैं ऐसे अनुमान यहां पर लगाय जा रहे हैं इसके अलावा अगर आपको आकड़े और वी दिखादें जिन में वीजी पी और आमादी पार्टी पड़ी यहां पर चुनावी पर चा अबी रेलियर करने वाले हैं तो ऐसे में कॉंग्रीस का जो पलरा है वो कितना भारी हो सकता है यह भी बहुत जल्द इसके आंपरे भी जारी होने वाले हैं लेकिन फिलहाल जो यहां पर तस्वीर बन सकती जिसमें बीजीपी की लिए अगर बात करें और यहां पर आपकी बात करें बीजीपी के लिए तो लगभग 25 या 30 सीटें फिलहाल यहां पर बीजीपी की दिखाई दे रहे हैं लेकिन बड़ा सवाल यह है कि जो तह नहीं कर सकते ऐसे 12% बोटर्स हैं और अगर बात करें कॉंग्रेस के लिए जो यहां पर 12% मुस्लिम बोटर्स हैं वो यहां पर पॉंग्रेस और वड़ जाते हैं तो फिर भायदा वीजीपी को होगा और जो 20 सीटें हैं अगर इन 20 सीटों मैंसे जो कड़ी सीटें मानी जा रही हैं उन 20 सीटों का जिस वी यहां पर पार्टी को समर्थन मिल जाता है बोटी के जीद जाती है सरकार उसकी बन जाती है फिल करने जानकारी की साथ और नए यहां पर विस्लेशन की शाद एक बापत से आपके शामने फिर हादर होंगी तो तब तक लिए जहन जय भारत